कांग्रेस नेता और पूर्व सांसद सावित्री बाई फुले ने अब कांग्रेस से किनारा कर लिया है। उन्होंने आज पार्टी से इस्तीफा देकर हाथ का साथ छोड़ दिया। उन्होंने अब नई पार्टी बनाने का मन बना लिया है। 19 जनवरी को सावित्री बाई फुले अपनी नई पार्टी का ऐलान करेंगी। यहां पर आपको यह भी बताएं कि 2014 में सावित्री बाई भाजपा के टिकट पर सांसद बनी थी और फिर भाजपा का दामन छोड़कर उन्होंने कांग्रेस का हाथ पकड़ा था। इसके बाद 2019 में उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर चुनाव भी लड़ा और अब नई पार्टी बनाने का उन्होंने ऐलान किया है।
बीजेपी को हटाने के लिए जब कांग्रेस पार्टी मैंने आ, से हाथ मिलाया तो उस समय 2019 में कांग्रेस पार्टी भी बीजेपी को नहीं रोक सकी और मैं भी चुनाव हार गई। हारने के बाद मैं लगातार अपना आंदोलन जारी रखा और आंदोलन को गति देने के लिए जब कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी से मैंने बात किया कि भारत के संविधान को लागू करो, आरक्षण कोटा पूरा करो और ईवीएम हटाओ, बैलेट पेपर से चुनाव कराओ, इसको लेकर मैं आंदोलन करना चाहती हूँ। तो कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी का जवाब था कि संविधान लागू कराना, आरक्षण कोटा पूरा कराना और ईवीएम, ये हमारी सरकार की लाई हुई ईवीएम है, इस पर आप विरोध नहीं कर सकती। तब मुझे लगा कि कांग्रेस और बीजेपी में कोई अंतर नहीं है और मैंने आज 26 दिसंबर को मैं कांग्रेस पार्टी को रिजाइन कर दिया हूं और 19 जनवरी को लखनऊ के रविंद्रालय में मैंने अधिवेशन बुलाया है। नमो बुद्धाय जनसेवा समिति के बैनर तले मैं अधिवेशन में मैं राजनीतिक संगठन की घोषणा करूंगी और स्वतंत्र होकर के मैं अपना संगठन बनाकर जो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का आंदोलन तथागत गौतम बुद्ध और बाबा साहब मान्यवर कांशीराम साहब का आंदोलन था, इसको गति देने के लिए मैं अपनी पार्टी बनाकर और उस पार्टी के बैनर तले मैं आंदोलन करूंगी।
तो सावित्री बाई फुले ये कह रही हैं कि प्रियंका गांधी वाड्रा ने उनसे कहा कि ईवीएम का विरोध वो नहीं कर सकती।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।